हेलो गाइस, नमस्कार, मेरा नाम राहुल है और जो लोग मुझे काफ़ी लंबे टाइम से देख रहे हैं उन सभी को पता होगा कि मेरी शादी को एक साल हो चुका है गाइस। और इसी एक साल के दौरान जो तुम्हारी भाभी है वो चार महीने की Pregnant है और तुम्हारी भाभी की तबीयत ख़राब होने की वजह से वो गई है अपने मायके, क्योंकि उसके भैया जी ने बोला कि इसका मैं यहाँ पर अच्छे से इलाज करवा सकता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है यार, तो अपने गाँव रह के आएगी तो शायद कुछ तबीयत में सुधार हो, अपने के पास रहेगी तो शायद जल्दी ठीक हो जाएगी। तो इसलिए यार वो तो अपने गाँव गई, इसलिए दो तीन दिन से मैं उसके साथ वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। और मैं माफ़ी चाहता हूँ कि यार कोयल मेरे साथ नहीं है, क्योंकि कोयल साथ होती तो और मज़ा आता है वीडियो में। तो देखिए आज के इस वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि कुछ महिलाओं को यार Periods टाइम पर नहीं आ रहे हैं, माने उनके पीरियड जो है इरेगुलर है, यानी कि टाइम पर बिल्कुल भी नहीं आ रहे। उनके जो साइकिल है तीस दिन, पैंतीस दिन, चालीस दिन, अट्ठाईस दिन जो भी होती है, वो एक सही टाइम पर आपके Periods अगर नहीं आ रहे हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। क्योंकि गाइस अगर आपके पीरियड टाइम पर नहीं आते हैं, मैं उन सभी माता बहनों को कहना चाहता हूँ जो अभी तक माँ नहीं बन पाई है और Periods भी टाइम पर नहीं आते, तो अगर आप इस वीडियो को देखती हैं तो आप बहुत जल्दी Pregnant भी हो जाएंगी और आपके Periods भी रेगुलर आने लगेंगे। अब देखिए यार, अगर आपको किसी भी बीमारी को ठीक करना है तो उसके लिए आपको यार कुछ तो उपाय करने होंगे ना, क्योंकि दवाई से ज़्यादा ना उपाय ज़्यादा वर्क करते हैं। क्योंकि कहते हैं ना कि दवाई से ज़्यादा परहेज मतलब करना बहुत सही रहता है। तो आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा, अगर आप उसका इस्तेमाल करती हैं तो आप बहुत जल्दी माँ भी बन जाएंगी। और साथ ही साथ अगर आपके Periods नहीं आ रहे हैं, दो या तीन महीने हो चुके हैं आपके Periods को रुके हुए, तो मैं कुछ ऐसी चीज़ें बता दूंगा, इस्तेमाल करना सब कुछ ठीक हो जाएगा। देखिए जब मेरी जो वाइफ है जब Pregnant नहीं हुई थी ना, तो उसके पीरियड में भी यही दिक्कत थी कि उसके पीरियड बिल्कुल भी टाइम पर नहीं आ रहे थे, ठीक है। तो मैंने उसको कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करने के लिए कहा और उसके पीरियड बहुत अच्छे से आ गए और वो Pregnant भी हो गई। तो गाइज़ अब देखिए आप लोगों को पता होगा कि पीरियड ना आने का कारण ज़्यादातर ये होता है कि, कि शरीर की कमजोरी हो सकती है, या फिर इतना हो सकता है कि अगर आपके कोई भी पुरानी दवाई चल रही किसी भी बीमारी की, या फिर आप हाल ही में किसी चीज़ के लिए बीमार हुए हैं तो पीरियड आपके जा सकते हैं, उसमें कोई घबराने वाली बात है नहीं। कुछ समय बाद आपके जो पीरियड है वो नॉर्मल हो जाएंगे। अगर आप बीमार हुई हैं और आपके Periods नहीं आ रहे हैं तो आपको किसी भी चीज़ का सेवन करने की ज़रूरत नहीं है, या आपकी किसी भी तरह की कोई दवाइयाँ चल रही है काफ़ी लंबे टाइम से और दवाइयों के चलते ही आपके पीरियड रुक गए हैं, तो उसमें भी कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप उन दवाइयों को छोड़ सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से, तो आप नॉर्मली ठीक हो जाएंगे। अब बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों का कि आपने कोई भी दवाई नहीं ली, आपको कोई भी बीमारी नहीं थी और आपके तब भी पीरियड रुक गए हैं या फिर पहले से बहुत टाइम से रुकते आ रहे हैं, तो मैं आपको एक ही चीज़ बताऊंगा कि आप चाय कॉफ़ी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें, साथ ही में उसके साथ जो अदरक होती है अदरक का इस्तेमाल करें और साथ-साथ अदरक को आप कच्चा भी चबा सकते हैं। देखिए अच्छा लगता है अदरक, मैं काफ़ी टाइम खाता हूँ और ये अदरक है ना आपके पति को भी चबाना चाहिए, क्योंकि यार इससे आपके जो पति हैं उनके शुक्राणु की संख्या भी बढ़ती है। मैंने काफ़ी टाइम पहले भी बताया था, तो आप नॉर्मल समझ सकते हैं, चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल करें और अदरक का भी ज़्यादा सेवन कर सकते हैं।
देखिए, आपने पपीता का नाम तो सुना ही होगा, जो कि मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। और नॉर्मली ये जो पपीता होता है ना कि एक तो आता आपको पका वाला पपीता जो आपको पीला टाइप दिखता है, तो आपको वो नहीं खाना है। आपको खाना है यहाँ पर कच्चा पपीता, जो कि गाँव में शायद आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगा। कच्चा पपीता, अगर आप कच्चे पपीते का सेवन करती हैं तो आप बहुत जल्दी आपके पीरियड्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें बताता रहता हूँ गाइस। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है ना तो आप सब्सक्राइब वगैरह कर लो, वीडियो को लाइक भी कर लो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको मैंने आपको टिप्स दी हैं और उन टिप्स की वजह से बहुत सारी औरतें माँ बनी हैं और उनको फ़ायदा भी हुए हैं। अब देखिए गाइस, यहाँ पर एक और चीज़ है कि अजवाइन, अगर आप अजवाइन का ज़्यादा सेवन कर सकें, आपने कभी देखा होगा ना जब स्त्री को यानी किसी महिला को जब कोई बच्चा वगैरह होता है तो उसके जापे वगैरह की प्रक्रिया चलती है ताकि उसके शरीर में कोई दिक्कत ना हो आगे के लिए। तो अजवाइन आपने सुना होगा, तो आप अजवाइन का सेवन भी कर सकती हैं। और गाइस, इसी के बीच बीच आपने कभी आटे का हलवा खाया हो, वैसे नॉर्मली मुझको पता है आपने गाजर का हलवा या फिर सूजी का हलवा ही खाया होगा। तो अगर आप आटे का हलवा खाती हैं गुड़ के साथ, यानी गुड़ में बनाकर अगर आप आटे का हलवा खाती हैं तो आप नॉर्मली बहुत जल्दी अच्छी हो जाएंगी। और इसी के साथ साथ गाइस, सबसे अच्छा और बेहतरीन तरीका जो कि गाँव में अक्सर हमारे यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है वो है गुनगुना पानी। यानी मौसम चाहे आपका कुछ भी हो, ठंड हो चाहे गर्मी हो चाहे बरसात, आपको अगर आपके पीरियड्स नॉर्मल नहीं हैं, आपके मासिक चक्कर नॉर्मल नहीं आते, समय पर नहीं आते या काफ़ी टाइम से रुक रहे हैं, तो आप गुनगुना पानी आपको पीना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपको मेरी बातें अच्छी लगी हों, तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। और जैसे ही तुम्हारी भाभी कोयल आ जाएगी तो मैं उससे आपको ज़रूर मिलाऊंगा। और शायद अब तो वो यार नेक्स्ट मंथ आने वाली है, तो तब तक तो वो पाँच महीने की Pregnant हो जाएगी, उसका पेट भी बहुत निकल जाएगा शायद। तो बाकी बातें बाद में करते हैं। अगर आपको कोई भी सवाल सुझाव है तो कमेंट में नीचे डाल सकते हैं।